हेलो गाइस जैसी क्रिष्णा मैं अंजू पंडे योर कुक्स चैनल पर आपका तहीं दिल से स्वागत है तो आज हम अपने इस वीडियो में बनाएंगे पालक के पराठे तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर लिया है मैंने पालक, धुलीवी, कटी यहाँ पर मैंने एक बड़े कटोरे में आटा लिया है लेकिन छोटी कटोरे में यह दो कटोरी के हिसाब से होगा और यह देल, लाल मिर्ज पाउडर, अजवाइन, जीरा, कुटी हुई, अद्रक, नमक, एक चमच, और एक मिर्जी, कटी हुई तो सबसे पहले हम आटे को एक बड़े बर्दन में डालते हैं यहाँ पर मैं ब्रिकफास्ट के लिए बना रही हूँ और अब हम इसमें डालते हैं कटी हुई पालक अब हम इसमें डालते हैं अजवाइन, जीरा, हरी मिर्ज, कुटी हुई अद्रक, नमक, और आदी छुटी चमच के हिसाब से लाल मिर्च, अब हम इन सब को मिला लेते हैं अब हम इसमें एक चमच के हिसाब से तेल डालेंगे, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिला कर इसे गुधि लेते हैं तो आटा हमने यहाँ पर गुधि लिया हैं, मैं दो तरीके से पालक की पराठी बनाती हूँ, एक काट कर और दूसरा गैस में चढ़ा कर फिर उसे मिक्सी से पीस कर, तो मैं उस तरह की रेस्पी भी एक दिन जरूर लाँगी, और चलिए, अब हमारा आटा गुधि गया है, तो चलते हैं पालक का पराठी बनाने, आप चाहें तो थोड़ा सा पर्थन भी लगा लीजे, इसे पहले रोटी की तरह बढ़ा कर लेंगे, अब हम इसमें लगाएंगे तेल, अब इसके उपर लगाएंगे तेल, और इसे फोल्ट कर देंगे, यासे, अब इसके उपर भी लगाएंगे, अब इसे भी फोल्ट कर देंगे, और अब इसे बेल लेंगे, अब इसे डालेंगे ताव में, तब हमारा गरम ही, जब तक हमारा पहला पराठ़ा जब तक हमारा पहला पराठा सेकरा है तब तक हम दूसरा पराठा भी इसे पहले हम रोटी की तरह बनाएंगे इसके बाद उसमें तेल लगागर पराठे का कर देंगे यह हमने रोटी की तरह बना लिया बड़ा अब हम इसमें फिर से लगाएंगे तेल चारू साइड हम अपने हर एक पराठे में इसी तरह से रोटी बना कर पराठे का कर देंगे इसके उपर भी लगाएंगे एसे तेल और इसे भी एसे फोल्ट परलेंगे और अब हम इसे बेल लेते हैं जब तक हम इसे बेल रहे हैं तक हमारा पहला पराठा सहख चुका है तरह हम इसे बलट लेते हैं इसके उपर भी हम लगा लेंगे तेल हमें दोनों साइड़ लगाना है पलट कर जिसे पराटा अच्छी तरह से शेख जाए इसे धीमी आच में ही पकाएंगे क्योंकि अगर हम तेज आच कर देंगे तो यह नीचे से जल भी सकते हैं इसलिए धीमी आच में ही पकाएंगे इनको पहला पराटा हमारा सेख चुका है अब हम इसमें डालेंगे जूसरा पराटा जो हमने बनाया हुआ है तो अब हम इसे भी धीमी आच में पकाएंगे और इसे पलट कर फिर से दोनों साइड हम तेल लगाएंगे इसी तरह से हम अपने बाकी पराटी भी बनाएंगे तो हमारे पलग के पराटे तयार हैं और आप इसे चटनी के साथ साथ किसी के भी साथ खाईए बहुत ही स्वाधिश्च लगेंगे तो आपको अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करिएगा शेयर करिएगा कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थैंक यू